Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे पांच सबसे अच्छी लौ ब्लड प्रेशर की दवा के बारे में कि जिसके अंदर स्पेशली क्या होता है कि आपको, अ, चक्कर आते हैं, वॉमिटिंग होती है, अचानक से धुंधला दिखता है और काफ़ी थकान भी रहती है कि अगर आपका ब्लड प्रेशर काफ़ी लो रहे। ब्लड प्रेशर लो होना मतलब कि मेडिकल टर्म्स में उसको हम हाइपोटेंशन कहते हैं कि जिसके अंदर आपका ब्लड प्रेशर जो 90-60 जो मेजरमेंट होता है उससे भी कम रहता है कि मानो किसी पर्सन का ब्लड प्रेशर आप चेक करते हैं और वो आता है, अ, 80, अ, 55 आता है, तो इसको हम कहेंगे कि उसका ब्लड प्रेशर जो है वो लो है। तो ऐसी कंडीशन को मेडिकल टर्म्स के अंदर हम, अ, हाइपोटेंशन भी कहते हैं कि जो बहुत सारे अलग-अलग रीजंस के कारण हो सकता है। तो यहाँ पे आप चार्ट देखो तो पता चलेगा कि जो नॉर्मल ब्लड प्रेशर हमारा होता है 120/80 और, अ, LOW BP की एक रेंज है 90-60, तो उससे भी कम समझो कि हो जाता है ब्लड प्रेशर, तो उसको हम कहते हैं हाइपोटेंशन। तो सीखते हैं डिटेल में आज के लेक्चर में पांच सबसे अच्छी हाइपोटेंशन की दवा के बारे में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, सीखिए अलग-अलग बीमारियों के बारे में कि जैसे आज यहाँ पे हम हाइपोटेंशन के बारे में सीखेंगे, ऐसे ही अलग-अलग बीमारियों के बारे में सीखे, उनके उपचार के बारे में सीखे कि उनमें कौन सी दवा यूज़ होती है, उनके डोज और साइड इफ़ेक्ट्स क्या हो सकती है, वार्निंग्स क्या रहेगी, और ये सब सीखे डिटेल में एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के ऐप ऊपर MEDICINE कोर्स के अंदर। तो ये कोर्स अगर आपको एक्सेस करना है, ये कोर्स को ज्वाइन करना है तो हमें व्हाट्सएप करें 9016312020 पे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। साथ ही मैं आपको बता दूं कि जो हमारी सेकंड चैनल है जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्लेन, उसको जरूर से सब्सक्राइब करें और सपोर्ट करें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो हाइपोटेंशन क्यों होता है उसके रीजंस तो कई बार प्रेगनेंसी में एक सिम्टम बनता है, अगर आपको हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम्स है तो भी आपका ब्लड प्रेशर कम हो सकता है, एंडोक्राइन रिलेटेड कोई प्रॉब्लम्स है, हार्मोनल प्रॉब्लम से डिहाइड्रेशन हो जाता है, ब्लड लॉस हो जाता है काफ़ी सारे के, कोई एक्सीडेंटली कोई इंजरी होती है और ब्लड लॉस होता है तो भी आपका बीपी जो है वो लो हो सकता है। फिर, अ, ऐसे कुछ इन्फेक्शंस होते हैं सीवियर जिसको सेप्टिसेमिया हम कहते हैं, या फिर अचानक से कोई ऐसे एलर्जिक रिएक्शंस हुए हैं तो भी आपका ब्लड प्रेशर जो है वो डिक्रीज हो सकता है। फिर आप में मतलब कि कमजोरी है, मानो कि न्यूट्रिशंस की आपको कमी है कि आपको प्रॉपर विटामिन्स नहीं मिल रहे और मिनरल्स जैसे जो न्यूट्रिशंस होते हैं कि जो पोषक तत्व कहे जाते हैं कि जो अच्छे से डाइट लेने में मिलते हैं उसकी कमी है, तो उसके कारण कमजोरी आएगी, थकान होगा और वो भी एक रीज़न बनेगा आपके लौ ब्लड प्रेशर के लिए। फिर और लंबे समय तक आप बेड रेस्ट करते हैं तो भी ये प्रॉब्लम हो सकता है। अगर आपके शरीर के अंदर सॉल्ट की मात्रा कम है या फिर आप काफ़ी कम सॉल्ट लेते हैं डाइट के अंदर तो भी फिर न्यूट्रिशंस पुअर है, माल न्यूट्रिशन की जो हमने बात की, ब्लड वॉल्यूम अचानक से कम हो जाना, हार्ट प्रॉब्लम और हार्ट रेट कम है, तो ये सभी प्रॉब्लम्स के कारण हाइपोटेंशन हो सकता है। जिसे हम हमने उसके सिम्टम्स देखे तो अचानक से चक्कर आना, मतलब कि फेंटिंग, डिहाइड्रेशन हो जाना, नोजिया वॉमिटिंग मतलब कि उल्टी होना, जी घबराना, सिर दर्द रहता है, डिहाइड्रेशन आपका हो सकता है कि जो ब्लड प्रेशर जो है कई बार रिड्यूस करवा देता है। और हमेशा काफ़ी सारे सिम्टम्स देखने को मिलते हैं कि कई बार आपको डायरिया भी हो जाते हैं या फिर वॉमिटिंग होती है, प्यास लगती है बार बार, डिप्रेशन जैसा फील करते, थकान, सीजर्स आते हैं, ये एक प्रॉब्लम होता है, हार्ट बीट्स इरेगुलर हो जाता है, पसीना आपको जो है वो काफ़ी देखने को मिलता है, स्किन कलर चेंज होना, फिर जो हमारी नेक होती है वहाँ पे आपको स्टिफनेस मतलब कि वहाँ पे अकड़न जैसा आप महसूस करते हैं, कंसंट्रेशन नहीं कर पाते, विज़न ब्लर हो जाती है और बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन जैसे कि फटीग मतलब कि थकान, डिप्रेशन और अनकॉन्शियसनेस का भी प्रॉब्लम हो सकता है, मतलब कि आपके जो है वो होश ना रहे, आप बेहोश भी हो सकते हैं। ऐसे कुछ प्रॉब्लम्स हाइपोटेंशन के LOW BP के कारण हो सकता है और ये सिम्टम्स बहुत ज़्यादा सीवियर हो जाए तो किसी पेशेंट की डेथ भी हो सकती है। तो उसको डायग्नोस तुरंत करना ज़रूरी है। तो जो स्फिग्मोमैनोमीटर आता है, यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि जो डिजी ये वाला डिजिटल है और ये नॉर्मल जो बीपी का जो इंस्ट्रूमेंट आता है जिससे बीपी मेज़र किए जाते हैं, जिसको हम स्फिग्मोमैनोमीटर कहते हैं, उससे या फिर आप डिजिटली भी मेज़र करके पता लगा सकते हैं। फिर होम रेमेडीज़ के अगर आपके डाइट में सॉल्ट कम है तो पेशेंट सॉल्ट ले सकता है और प्रॉपर हेल्दी डाइट लेने से, जैसे कि बीट रूट है, कॉफ़ी है, ल्यूकोराइस है, होली बसिल्स, रेजिन्स आपके डाइट में है, लेमन जूस, फिर रोज़मेरी, आलमंड है, मिल्क है, सॉल्ट वाटर, कैरेट जूस वगैरह भी आप समझो कि रेगुलर डाइट में लेते हैं तो भी आपका लो ब्लड प्रेशर जो है वो ठीक हो सकता है। और सॉल्ट वाटर भी कई बार इमरजेंसी में पेशेंट को दिए जाते हैं कि अगर काफ़ी अचानक बीपी लो हो गया है और कॉम्प्लिकेशंस फील हो रहे थे, उस वक्त सॉल्ट वाटर भी एक ऑप्शंस बनता है कि जिसके अंदर सॉल्ट जो है वो वाटर के अंदर मतलब कि पानी के अंदर मिक्स करके पेशेंट को दिया जाता है। तो अब जानते हैं पांच बेस्ट दवाइयाँ कौन सी रहेगी। तो सबसे पहले टॉप पे है फ्लूड्रोकॉर्टिसोन करके एक दवाई है, सेकंड है मिडोड्रिन, तीसरा पायरोडिस्टिग्मिन, चौथा है कैफीन और पांचवा इरिथ्रोपोइटिन। तो ये पांच अलग अलग ऑप्शन है और ये बेस्ट मेडिकेशंस कही जाती है LOW BP के लिए कि पांच बेस्ट ऑप्शन कौन से है, तो ये है। तो और फ्लूड्रोकॉर्टिसोन की हम बात करें तो LOW BP के लिए जो खासकर यूज़ की जाती है कि जब आप खड़े होते हैं और आप ऐसा फील करते हैं कि आपका ब्लड प्रेशर जो है वो डाउन हो रहा है, ऐसा आप फील करें तो ऐसे कंडीशन में फ्लूड्रोकॉर्टिसोन जो वो पेशेंट को प्रिस्क्राइब किया जाता है। और ये एक कॉर्टिकोस्टेरॉइड है कि जिसके कारण क्या होता है कि आपके शरीर के अंदर सोडियम और फ्लूइड जो है वो कंट्रोल में रहते हैं। कि मेन रीज़न ये होता है कि कई बार डिहाइड्रेशन, कि जिसके अंदर आपकी इलेक्ट्रोलाइट्स मतलब कि आपके सॉल्ट भी लॉस होते हैं, मतलब कि NaCl और जो सोडियम हो गया आपका, और जो फ्लूइड होता है मतलब कि पानी का भाग होता है हमारे शरीर में वो भी लॉस होता है। तो ऐसे कंडीशन में कॉर्टिकोस्टेरॉइड ड्रग जो है फ्लूड्रोकॉर्टिसोन, ये काफ़ी हेल्पफुल साबित होती है ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। और ये मेडिकेशन कब प्रिस्क्राइब की जाती है ये देखिए, क्योंकि जो हमने आगे देखे कि बहुत सारे रीज़न से LOW BP होता है, तो ये मेडिकेशन बेस्ट कब साबित होगी कि जब डिहाइड्रेशन के कारण किसी का ब्लड प्रेशर लो हुआ है। तो ये आप खास ध्यान रखें कि इसमें भी एक काफ़ी यूज़फुल साबित होती है कि जब डिहाइड्रेशन के कारण LOW BP हो तो उस वक्त फ्लूड्रोकॉर्टिसोन एक आपके लिए फर्स्ट चॉइस मेडिकेशन रहेंगी। और ये मेडिकेशन क्या करती है, जो ब्लड वॉल्यूम है उसको बूस्ट करती है कि जिससे फिर से आपका ब्लड प्रेशर जो है वो इंक्रीज होता है और फिर से वो नॉर्मल के रेंज में जो आ जाता है। अब ये मेडिकेशन की हम डोज की बात करें तो कितने डोज में ली जाती है, तो 100 से लेकर 200 माइक्रोग्राम पर डे। यहाँ पे आप देखो ये 100 माइक्रोग्राम की टैबलेट है, मतलब कि मिलीग्राम से भी जो कम डोज होता है ये वाला डोज है। तो 100 जो एमसीजी मतलब कि माइक्रोग्राम जिसको हम कहते हैं, तो इसका डोज रहता है। अगर ये टैबलेट आप लेते हो तो दिन में दो बार भी पेशेंट खा सकता है या फिर दिन में एक समय, कि अगर आपका बीपी बार बार लो होता है, डिहाइड्रेशन के कारण भी ऐसा हो रहा है, तो ये मेडिकेशन यूज़फुल साबित होती है। ये कुछ साइड इफ़ेक्ट्स करती है, जैसे कि स्टमक अपसेट, पेट में अनकंफर्टेबल जैसा आप फील कर सकते हैं, जिसके कारण स्टमक में इरिटेशन आपको हो सकती है, और नोजिया वॉमिटिंग भी पेशेंट्स को हो जाते हैं, सिर दर्द रहता है, डिजीनेस जैसा फील करते हैं, इंसोम्निया मतलब कि नींद नहीं आती, और रेस्टलेसनेस जैसा फील करते हैं, और डिप्रेशन जैसा कई बार पेशेंट फील करते हैं अगर उसको काफ़ी लंबे समय तक और काफ़ी हाई डोज में अगर कोई यूज़ करता है। वीडियो के बीच में मैं आपको बता दूं कि जो हमने एक सेकंड चैनल स्टार्ट की है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्लेन, उसको ज़रूर से सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सेकंड जो है वो है मिडोड्रिन है, कि जो LOW BP की एक दूसरी एक बेस्ट मेडिकेशन है कि स्पेशली जो ऑर्थोस्टेटिक हाइपोटेंशन की जो हम कंडीशन कहते हैं और जो क्रोनिक है कि बार बार आपका बीपी जो है वो लो हो रहा है, ऑर्थोस्टेटिक हाइपोटेंशन की जो कंडीशन कही जाती है, तो उसमें ये मेडिकेशन फर्स्ट चॉइस बनती है आपके लिए। और स्पेशली क्या करती है, जो ब्लड वेसल्स की जो एबिलिटी होती है और कंस्ट्रिक्शन होना, उसको एक्सपांड करती है। मतलब कि जो ब्लड वेसल्स का कॉन्ट्रैक्शन करा के नॉर्मली क्या होता है कि जब ब्लड वेसल ऐसी वाइड हो जाती है तो ब्लड प्रेशर जो है वो आपका रिड्यूस हो जाता है। बट जब उनका डायमीटर या फिर उनको इस तरह से उनका डायमीटर को कॉन्ट्रैक्शंस किया जाता है, मतलब कि वहाँ पे वासो जो कंस्ट्रिक्शंस जो हम कहते हैं कॉन्ट्रैक्शन करते हैं, वो करने से क्या होता है कि ये डायमीटर जो है वो छोटा होता है और उसके कारण जो फिजिक्स के कॉन्सेप्ट होते हैं उसके अकॉर्डिंग टू जब डायमीटर कम हो जाता है तो ऑटोमेटिकली फ्लो बढ़ जाता है, मतलब कि प्रेशर बढ़ता है। और उसी तरह से ये मेडिकेशन ब्लड प्रेशर इंक्रीज़ करवाती है कि जिसका डोज रहता है और 2.5 से लेकर 10 एम जी ओरली हर आठ घंटे पे। कि अगर समझो कि आप ये 2.5 एम जी के टैबलेट ले रहे हैं तो इसको हर आठ घंटे पे, मतलब कि एक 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 इस तरह से कि हर आठ घंटे पे 24 आवर्स में आप तीन टैबलेट, मतलब कि मैक्सिमम तीन टैबलेट्स पेशेंट खा सकता है और डोज रहेगा 2.5 से लेकर 10 एम जी हर आठ घंटे पे। तो ये खास ध्यान रखें। इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स आप देखो तो और नंबनेस या फिर टिंगलिंग जैसा करवा सकते हैं कि सेंसेशन थोड़े कम हो ऐसा आप फील करो। आपके स्काल्प के अंदर आपको इचिंग यानी कि खुजली हो सकती है, गूज़बम्प जैसा आप फील कर सकते हैं। फिर चिल्स मतलब कि आपको ठंड लगना, बार बार यूरिनेशन मतलब कि फ्रीक्वेंट यूरिनेशन आना, या फिर यूरिनरी अर्जेंसी, या फिर कुछ लोगों को यूरिनेशन में भी डिफ़िकल्टी होती है। तो कुछ ऐसे साइड इफ़ेक्ट होते हैं कि यूरिन में कुछ लोगों को बार बार जाना पड़ता है या फिर यूरिनेशन कम हो जाए, ऐसे कुछ साइड इफ़ेक्ट्स करती है मिडोड्रिन। तीसरा ऑप्शन है पायरिडोस्टिग्मिन की जो एक एंटीकोलिनेस्टरेज ड्रग है और ये इफेक्टिव है कि जब आपको न्यूरोजेनिक ऑर्थोस्टेटिक हाइपोटेंशन है तो उसमें ये मेडिकेशन बेस्ट रहता है, जिसका डोज लेता है 60 से लेकर 180 eighty M G orally per day. मतलब कि ये 60 एम जी है तो जब भी LOW BP होता है तो पहले ये पेशेंट तुरंत जो है वो इमरजेंसी में खा लेता है कि जिससे उसका ब्लड प्रेशर जो है वो नॉर्मल हो और ज़रूरत पड़ने पर दिन में दो टैबलेट या फिर तीन टैबलेट भी पेशेंट ले सकते हैं। मैक्सिमम डोज रहता है उसका 180 एम जी पर डे और ख़ासकर मिनिमम डोज से शुरू की जाती है 60 एम जी पर डे के हिसाब से पेशेंट उसको लेते हैं। फिर जो मायस्थेनिया ग्रेविस के जो पेशेंट होते हैं उनमें मसल्स की स्ट्रेंथ को इम्प्रूव करने के लिए भी पायरिडोस्टिग्मिन जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है।
ये कुछ साइड इफ़ेक्ट्स करती है, मतलब कि आपके पेट में अपसेट जैसा आप फील करो, अनकंफर्टेबल जैसे नोजिया वॉमिटिंग हो जाए, कुछ लोगों को डायरिया हो जाए, वॉमिटिंग हो सकना, फिर स्किन जो का उसका कलर चेंज होना, मतलब कि पेल स्किन जैसी कंडीशन, कोल्ड स्वेट मतलब कि ठंड लगना और साथों साथ जो है वो पसीना आना, विज़न ब्लर करवा सकती है एंड वाटरी आइज, ऐसे कुछ साइड इफ़ेक्ट्स करती है पायरिडोस्टिग्मिन। चौथा ऑप्शन है कैफीन का LOW BP के लिए कि जो एक सेंट्रल नर्वस सिस्टम स्टिमुलेंट का काम करता है कि कई बार क्या होता है कि सीएनएस डिप्रेशन होने के कारण भी आपका ब्लड प्रेशर जो लो हो सकता है, तो उस वक्त आपके सेंट्रल नर्वस सिस्टम को फिर से स्टिमुलेट करना ज़रूरी है, तो उस वक्त कैफीन काफ़ी यूज़फुल साबित होता है। और कैफीन क्या करता है, मसल्स को रिलैक्स करने के लिए, कार्डियक मसल्स को स्टिमुलेट करने के लिए और माइग्रेन हेडेक को भी ट्रीट करता है कई बार। तो ये एक टेम्पररी एक ऑप्शन है, शॉर्ट टर्म जो ड्रामेटिक राइज जो कराना है कि अचानक से ब्लड प्रेशर डाउन है और उस वक्त कोई और ऑप्शन आपके पास नहीं है, तो उस वक्त कैफीन से भी ब्लड प्रेशर इंक्रीज करवाया जा सकता है कि जिसका डोज रहता है ट्वेंटी से लेकर सौ एम जी ओरली पर डे के हिसाब से उसका ये डोज रहेगा। तो यहाँ पे आप देखो कि ये सौ एम जी है, तो सौ एम जी पेशेंट को तुरंत जो है वो दे देना चाहिए कि जिससे उसका बीपी जो है वो इंक्रीज हो। उसके बाद जो है वो रेगुलर हॉस्पिटलाइज करके या फिर दूसरे जो हमने मेडिकेशंस बात की उसके हिसाब से डायग्नोसिस करके TREATMENT आगे शुरू की जा सकती है। कैफीन कुछ साइड इफ़ेक्ट्स करवा सकती है, जैसे कि आपकी हार्ट रेट इंक्रीज करवा सकता है, तो जो हार्ट के पेशेंट होते हैं उनको कैफीन जो है वो नहीं दी जाती। इंसोमनिया मतलब कि यहाँ पे आप देखो घड़ी में रात के दो तीन बजे है फिर भी पेशेंट को जो है वो नींद नहीं आ रही, तो क्या है कि आपका ब्लड प्रेशर तो चलो कंट्रोल आ जाता है, बट ये मेडिकेशन क्या करती है कि आपको रात को लेट तक जो है जगाने का काम करेगी और नर्वसनेस जैसा आप फील कर सकते हैं, रेस्टलेसनेस, नोजिया, वॉमिटिंग, सिर दर्द, एनजाइटी मतलब कि चिंता जैसा, या फिर हाई डोज में कोई ले लेता है तो उसको चेस्ट पेन जैसे साइड इफेक्ट भी कैफीन करवा सकता है। इरिथ्रोपोइटिन एक ऑप्शन है पांचवा कि अगर LOW BP का रीज़न एनीमिया की, कई बार कोई लोगों को क्या होता है कि शरीर के अंदर खून की कमी होती है, कमजोरी होती है, उनका एच बी भी जो है वो काफ़ी कम होता है, उसके कारण भी उनको चक्कर आते हैं और उनका ब्लड प्रेशर कम हो जाता है। साथों साथ उनके शरीर के अंदर रेड ब्लड सेल की मात्रा भी काफ़ी कम होती है। तो ऐसे कंडीशन में और रीज़न समझो कि बीपी लो होने का एनीमिया है तो ही ये इरिथ्रोपोइटिन के जो इंजेक्शन से उसका ऑप्शन रहता है कि जो क्या करते हैं कि आपके शरीर के अंदर रेड ब्लड सेल की मात्रा बढ़ाते हैं, आरबीसी बढ़ेंगे तो एचबी बढ़ेगा और एनीमिया ठीक हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली आपका LOW BP की कम हो जाएगा। मतलब कि स्पेशली LOW BP के इलाज में एक रीज़न भी ढूंढना जरूरी है कि किस रीज़न से आपको ब्लड प्रेशर कम हो रहा है, तो अगर वो आप रीज़न फाइंड आउट कर लोगे तो आपका प्रॉब्लम हमेशा के लिए जो है वो सॉल्व हो जाता है।
तो ये मेडिकेशन का जो डोज किस तरह से बनता है, तो 25 से लेकर 100 जो आईयू कहे जाते हैं, इंटरनेशनल जो यूनिट्स होते हैं, वो पर केजी के हिसाब से पेशेंट को दिए जाते हैं थ्री टाइम्स वीक, और मैक्सिमम 600 इंटरनेशनल यूनिट पर केजी पर वीक के हिसाब से दिए जाते हैं। कि मान लो कि किसी पेशेंट का जो वज़न है वो है फिफ्टी के जी वज़न है उसका, और आपने फिक्स किया है उसको पचास आईयू जो है वो इतना देना, तो उसके लिए डोज बन जाएगा two thousand five hundred I U into three times in a week, मतलब कि वीक में तीन बार। कि समझे कि आप मंडे को देते हैं, फिर ट्यूसडे नहीं और वेडनेसडे को आप फिक्स करते हैं, फिर थर्सडे नहीं और फ्राइडे, तो इस तरह से वीक में तीन बार कि एक एक दिन की गैप से भी पेशेंट ये इंजेक्शन ले सकते हैं। तो प्रॉपर ज़रूरी है कि उसका वज़न के हिसाब से ही कैलकुलेशन करना और उसके अकॉर्डिंग टू पहले ही हाई डोज नहीं देते, मीडियम या फिर लो डोज से TREATMENT स्टार्ट करते हैं। अब ये मेडिकेशन भी कुछ साइड इफ़ेक्ट्स करेगी, जैसे कि कुछ लोगों के अंदर ये एलर्जिक रिएक्शंस करवाती है कि अचानक से आपको एलर्जी हो जाती है, आप बीमार हो रहे हैं या फिर आप बीमार है ऐसा आप फील करते हैं ये इंजेक्शंस लेने के बाद। और कुछ लोगों को डायरिया हो जाते हैं, ब्लड क्लोटिंग का रिस्क होता है कुछ लोगों के अंदर, सिर दर्द होना, ब्लड प्रेशर हाई करवाना और मसल्स जॉइंट या फिर बॉन में पेन करवा सकती है और फ्लू लाइक सिम्टम। तो यहाँ पे आप देखो जो उसके एक साइड इफेक्ट है वो भी कई बार हेल्प करती है कि अगर बीपी काफ़ी लो हो गया है पेशेंट का और उस वक्त ये इरिथ्रोपोइटिन दी जाती है तो ब्लड प्रेशर इंक्रीज करते हैं। बट जो ये मेडिकेशन क्या अगर उसका मेन रीज़न ख़त्म करेगी कि अगर LOW BP का रीज़न जो है वो आरबीसी कम है पेशेंट के या फिर उसके अंदर एचबी कम है, तो ये दोनों को ट्रीट करेगा और इलाज करेगा आपकी LOW BP का। MEDICINE कोर्स में ऐसे ही डिटेल में सीखे अलग अलग दवाइयों के बारे में, उनके use, dose, side effect, warning, contraindication एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए हमें व्हाट्सएप करें nine zero one six three one two zero two zero पे। हमारे सेकंड चैनल जो है वो उसको भी सब्सक्राइब करें और सपोर्ट करें। लिंक मैंने आपको description box as well as comment box के अंदर दे दी है। Good luck and all the best.